Types of friction. Friction हमारे तीन तरह के होते हैं बेसिकली। पहला होता है static friction, then sliding friction, then rolling friction. एक एक करके तीनों को समझते हैं। सो स्टैटिक फ्रिक्शन क्या होता है? देखो, एक सरफेस है और इस सरफेस पे एक ब्लॉक है <clears throat> और इस ब्लॉक पे हम क्या कर रहे हैं, फोर्स लगा रहे हैं, और फोर्स लगाने के बावजूद भी ये ब्लॉक क्या कर रहा है, मूव नहीं कर रहा है, एक ही जगह पर अटका हुआ है। जैसे तो सिंपल सी एग्जांपल लेते हैं कि एक ब्लॉक है और उसको हम रोड पे मूव कर रहे हैं और रोड बहुत रफ सरफेस है, तो वो मूव करेगा नहीं करेगा, अटक जाएगा। सो उस केस में जो फ्रिक्शन फोर्स लगता है उसको हम बोलते हैं स्टैटिक फ्रिक्शन। और इस स्टैटिक फ्रिक्शन की जो मैक्सिमम वैल्यू होती है उसी को हम बोलते हैं लिमिटिंग फ्रिक्शन या फिर क्रिटिकल फ्रिक्शन। ओके, अब सेकंड हम आते हैं स्लाइडिंग फ्रिक्शन पे। जैसे हमने देखा होगा स्कूल्स में क्या होते हैं, स्लाइडिंग झूले होते हैं, तो हम क्या करते हैं, सीढ़ी चढ़ के जाते हैं और फिर फिसलते हुए नीचे आते हैं। सो उस केस में हम पे जो फ्रिक्शन लगता है उसको हम बोलते हैं स्लाइडिंग फ्रिक्शन, जब हम स्लाइड कर रहे होते हैं, जब एक बॉडी दूसरी बॉडी के ऊपर स्लाइड कर रही होती है। और रोलिंग फ्रिक्शन क्या होता है, जैसे हम फुटबॉल वगैरह खेलते हैं तो बॉल जब हम शॉट मारते हैं तो बॉल जब मूव करती है तो वो रोल करती भी जाती है। सो उस केस में उस पर जो फ्रिक्शन लगता है उसको हम बोलते हैं रोलिंग फ्रिक्शन। जैसे गाड़ी है, गाड़ी मूव करती है और गाड़ी के टायर क्या करते हैं, रोल करते हैं सरफेस पे, रोड पे, तो उस पर जो फ्रिक्शन लगता है उसको बोलते हैं रोलिंग फ्रिक्शन। बट अगर गाड़ी पूरी स्पीड से चल रही है और हम सडनली ब्रेक अप्लाई करते हैं तो टायर अगर घिसता हुआ जाता है तो उसको हम बोलते हैं स्लाइडिंग फ्रिक्शन, अगर स्लाइड करता हुआ जाए बिल्कुल। और अगर गाड़ी मूव ही नहीं कर रही है तो उसको हम बोलेंगे स्टैटिक फ्रिक्शन। और हम फोर्स लगा रहे हैं उस पर मूव कराने के लिए बट वो मूव नहीं कर रहा है, तो उस केस में उसे बोलते हैं स्टैटिक फ्रिक्शन।